Hey guys, welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे YouTube channel MBA Pathshala पर आप सभी लोगों का स्वागत है। बच्चों, एक छोटा सा डिस्कशन आप लोगों के साथ करना था। आप लोगों को पता है अभी जस्ट हमारा 27 नवंबर को CAT 2022 का एग्जाम था, ठीक है। बहुत सारे लोगों के कॉल्स आए, हम लोगों ने एनालिसिस भी किया था, ठीक है। तो आ, अब यार एक्चुअल में मैं इस बार CAT नहीं देने गया था, ठीक है। तो जैसे ही CAT 2022 के फर्स्ट स्लॉट का एनालिसिस आया तो मैंने तीन चार लोगों से बात करी, तो उन लोगों ने मुझे बोला सर पेपर इजी था, ठीक है। मतलब देखो ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, मैं फिर ये बात बोलूंगा, पर्सन टू पर्सन वेरी कर सकता है। हो सकता है किसी का क्वांट बहुत अच्छा हो, उसको क्वांट इजी लगा हो, किसी बच्चे का क्वांट बहुत वीक हो तो उसको तो वो क्वेश्चन ही बड़े हार्ड लगेंगे यार, ठीक है। तो मैंने एक वाईटी शॉर्ट डाला था, उसमें मैंने बोल दिया, मैंने कहा यार क्वांट में आप लोग 15 टू 16 क्वेश्चंस इजीली कर सकते हो, क्योंकि मुझे शायद या तो उन लोगों ने बताया या जो जिन बच्चों का मैथ्स बहुत अच्छा था उन लोगों ने मुझे बताया होगा सर मैथ्स ऐसा आ रहा है, ठीक है, एल आर ऐसा आ रहा है, वर्बल ऐसा आ रहा है, ठीक है। तो वो सारे हम चीजें हम लोगों ने डिस्कस करी, ठीक है। बट चार पांच दिन हो गए हैं, बहुत सारे कॉल्स आए बच्चों के, सर थोड़ा सा बताओ कितने स्कोर पर कितना परसेंटाइल आता है, ठीक है। तो मैं मैंने कुछ डाटा कलेक्ट किया है, जो डाटा आप लोगों को हेल्प करेगा कि यार कितने स्कोर पर हमारा कितना परसेंटाइल बन सकता है, ठीक है। आप लोगों को पता है CAT 2021 का जो पैटर्न था वो सेम पैटर्न हम लोगों का CAT 2022 में आया है, ठीक है। आप लोगों को पता है ना CAT 2021 में भी हमारे पास 66 क्वेश्चंस थे, 2022 में भी हमारे पास कितने क्वेश्चन थे, 66 क्वेश्चंस थे। डीआई में कितने क्वेश्चंस आए थे 2020 में, हमारे 2021 में 20 क्वेश्चंस आए थे, और सेम हमारे पास 2022 में भी कितने क्वेश्चंस आए हैं, बिल्कुल 20 क्वेश्चंस आए हैं। वीआरसी में 24 क्वेश्चंस आए थे CAT 2021 में, 2022 में भी कितने क्वेश्चंस आए हैं, 24 क्वेश्चंस आए थे। बिल्कुल पैटर्न सेम था, थोड़े बहुत चेंजेस देखने के लिए मिलते हैं, वो हर साल देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे ओवरऑल हम लोगों का CAT में कितने स्कोर पर कितना परसेंटाइल आता है, एक बार आप लोगों में बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं आप लोग बताना चाहूंगा, अगर आप लोगों ने हमारा ऑफिशियल Telegram Channel जिसका नाम MBA Pathshala है उसको ज्वाइन नहीं करा है तो MBA Pathshala का ऑफिशियल Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में पिन हुआ मिल जाएगा। अगर आप लोग CAT 23 या CAT 24 को टारगेट कर रहे हो तो आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे के सारी प्लेलिस्ट के लिंक भी मिल जाएंगे, जिसमें मैंने पूरा क्वांट कवर कराया हुआ है, ठीक है। पूरा नंबर सिस्टम, पूरा Arithmetic, पूरा Geometry, पूरा Algebra, इन सभी प्लेलिस्ट के लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Even if you guys are targeting SNAP, NMAT, TISS, CMAT, Maharashtra CT, इनमें भी जो रीजनिंग वाला पार्ट अलग से आता है वो रीजनिंग मैंने पूरी कराई हुई है, उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए यार स्टार्ट करते हैं अब हम लोग, ठीक है। पहले तो हमें यह समझना है कि CAT 2021 CAT 2021 और CAT 2022, CAT 2021 और CAT 2022 का जो पैटर्न था, एग्जाम जो पैटर्न था कि कितने क्वेश्चंस कौन से टॉपिक से आते हैं, पैटर्न हमारे पास क्या था, बिल्कुल सेम था, ठीक है। पैटर्न हमारे पास कितना था, बिल्कुल सेम था। CAT 2021 में भी हमारे थ्री स्लॉट्स हुए थे और CAT 2022 में भी हमारे कितने स्लॉट्स हुए हैं, थ्री स्लॉट्स हुए हैं। CAT 2021 में भी हमारे पास टाइम कितना, टाइम कितना था, टू आवर्स का था, और CAT 2022 में भी हमारे पास टाइम कितना था, टू आवर्स का था। तो there are lot of factors जो ये डिफाइन करते हैं कि हाँ यार बिल्कुल चीजें सेम थी CAT 2021 में और CAT 2022 में। अभी जनवरी के फर्स्ट वीक में हमारे पास क्वेश्चन पेपर्स भी आ, आ जाएंगे, ठीक है, आंसर की आ जाएगी। तो वो क्वेश्चन पेपर जब मैं सॉल्व करूंगा तो मैं ये भी बताऊंगा कि मैंने कौन कौन से कॉन्सेप्ट पढ़ा रखे थे और उनसे क्वेश्चंस आए हैं। I will discuss everything, don't worry, ठीक है। मैं बताऊंगा कि ये देखो ये क्वेश्चन डूएबल था, हम इस क्वेश्चन को सिर्फ इतना कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद क्लियर कर सकते थे। बच्चों ने जो रिव्यू दिया है, ठीक है, कि these are the question जिनको सॉल्व करने से हमारा 99 परसेंटाइल आ सकता था, ठीक है। I will discuss everything, don't worry, ठीक है। सो मैं आप लोगों को यहां पर बताता हूं CAT 2021, आप लोगों को मेरी स्क्रीन पर एक डाटा दिखाई दे रहा होगा, ये डाटा CAT 2021 का डाटा है, CAT 2021 यानी कि लास्ट ईयर का डाटा है। तो ये डाटा हमें ये शो कर रहा है कि कितने मार्क्स लाने पर कितना परसेंटाइल आ सकता है। ये डाटा हमें ये शो कर रहा है कि कितने मार्क्स लाने पर आपका कितना परसेंटाइल आ सकता है। तो पहला हमारे पास है यहां पर 99.5। अगर आपको CAT में 99.5 परसेंटाइल लाना है या लाना था, मतलब CAT 2021 की बात है ना, अगर आपको CAT 2021 में 99.5 परसेंटाइल लाना था तो वीआरसी में आपके 54 मार्क्स आने चाहिए थे। अब वीआरसी में 54 मार्क्स कब आएंगे? जब आपके 18 क्वेश्चन सही होंगे। 18 इंटू थ्री कितना होता है? 54। वहीं एलआरडीआई में अगर आप लोगों को CAT 2021 में 99.5 परसेंटाइल लाना था तो आपको 38 मार्क्स लाने थे। अब 38 मार्क्स कब आएंगे? जब आपके 12-13 क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे। 12 क्वेश्चन ठीक होंगे तो 36 मार्क्स आएंगे, 13 क्वेश्चन ठीक होंगे तो 39 मार्क्स आएंगे। सेम is in quant, अगर आपको क्वांट में 99.5 परसेंटाइल लाना था तो आपको 48 मार्क्स लाने थे। 48 मार्क्स का मतलब समझ रहे हो, 16 क्वेश्चंस आप लोगों को सही करने थे। ये बात समझ में आ गई, ठीक है। तो ये 99.5 के लिए, 99.5 के लिए मतलब आपको पता है कितना क्रीम बच्चा वहां पर पहुंचता है, ठीक है। हम में से बहुत सारे बच्चों का टारगेट ही 95 परसेंटाइल होता है, कुछ लोगों का टारगेट ही 97 परसेंटाइल होता है, कुछ लोगों का टारगेट ही 99 परसेंटाइल होता है। तो आपको पता है हमेशा से ये पैटर्न रहा है, पिछले 4-5 साल से अगर आप लोग पैटर्न देखोगे ना, डीआईएलआर में अगर आपने सिर्फ आधे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, जैसे CAT 2021 में और CAT 2022 में हमारे पास 20 क्वेश्चंस आए थे, अगर उन 20 में से आपने 10 क्वेश्चंस भी सही कर लिए ना, ये मिलता जुलता रहेगा। मैं आपको बता रहा हूं पहले ही, CAT 2022 का भी Score Vs Percentile इसके जैसा ही रहेगा। आप हर सेक्शन में प्लस माइनस टू कर लेना, प्लस माइनस टू या प्लस माइनस थ्री कर लेना, बता रहा हूं आप लोगों को, यही रहेगा सेम।
और जब आ जाएगा तब तब भी डिस्कस कर लेंगे, जब आ जाएगा ना CAT 2022 का तब भी डिस्कस कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, रहेगा इसके जैसा ही, ठीक है। अभी हम बिल्कुल क्लियर इसलिए नहीं बोल रहे, अभी पेपर जैसे आ जाएगा ना मेरे पास तब हम बिल्कुल क्लियर बोल देंगे कि भाई पेपर के बेसिस पे देखो ये था, ठीक है, पूरा क्लियर पेपर आ जाएगा। अभी तो है किसी को तीन क्वेश्चन याद है, किसी को चार क्वेश्चन याद है, किसी को दो क्वेश्चन याद है, ठीक है। तो टू गेट 99 percentile, 99 percentile लाने के लिए मैंने बोला है ना डीएलआर में 99 परसेंटाइल कब आता है, अगर आपके आधे मार्क्स आ जाएंगे। 20 क्वेश्चंस में से अगर आपने 10 क्वेश्चन ठीक कर दिए 30 मार्क्स पर देखो डीएलआर में 99 परसेंटाइल आ जाता है। क्वांट में 99 परसेंटाइल कब बोला था मैंने, यदि आपने 13-14 क्वेश्चन ठीक कर दिए तो आपका क्वांट में 99 परसेंटाइल आ जाता है। अगर आप 13 क्वेश्चन सही कर देते तो आपके 39 मार्क्स आ जाएंगे। और यही इस बार भी रहेगा, यही इस बार भी रहेगा, ठीक है। जैसे स्लॉट वन में थोड़ा क्वांट बच्चों ने इजी बताया, हो सकता है स्लॉट वन में 99 परसेंटाइल लाने के लिए 14 क्वेश्चन ठीक करने पड़े या 15 क्वेश्चन ठीक करने पड़े, वो डिपेंड करेगा, नॉर्मलाइजेशन होगा, don't worry, उसकी टेंशन ना लो, ठीक है। बट इतना नॉर्मलाइजेशन नहीं होता। कुछ लोगों को सेकंड स्लॉट में डीएलआर इजी लगा है, ठीक है, फर्स्ट स्लॉट वालों को डीएलआर, वो देखो कहीं ना कहीं इक्वेट करेगा वो, ताकि उसको लास्ट में नॉर्मलाइज करने के लिए बहुत कम डिफरेंस रखना पड़े। किसी स्लॉट का उसने वीआरसी बढ़ा दिया, किसी स्लॉट का क्वांट बढ़ा दिया, किसी स्लॉट का डीएलआर बढ़ा दिया, तो उसने कहीं ना कहीं ये गेम खेला है, ठीक है। और देखो ये चीजें ना पर्सन टू पर्सन भी वेरी करती हैं, जो चीज मुझे टफ लग रही है ऐसा नहीं कि वो बाकी सबको भी टफ लगेगी, ठीक है। हमेशा बात ध्यान रखना, अगर पेपर टफ आया तो सबके लिए टफ आया, पेपर इजी आया तो सबके लिए टफ आया, तो परसेंटाइल उसी के अकॉर्डिंग बनेगा, ठीक है। तो 99 परसेंटाइल लाने के लिए बेसिकली अगर आप CAT 2022 में भी 99 परसेंटाइल की बात देख रहे हैं तो वीआरसी में अगर आप लोगों ने वीआरसी में अगर आप लोगों ने 14-15 क्वेश्चन सॉल्व करे हैं, मैं पहले बता दूं CAT 2022 में वीआरसी में अगर आप लोगों ने 14-15 क्वेश्चन सॉल्व करे हैं, डीआई में डीए एलआरडीए में अगर आप लोगों ने 10 10 11 क्वेश्चन ठीक किए हैं, और वहीं क्वांट में अगर आप लोगों ने 13-14 क्वेश्चन ठीक करें, अगर आपको लग रहा है आपका पेपर इस लेवल पर सॉल्व हुआ है तो आप लोगों का 99 परसेंटाइल आ जाएगा, आप लोगों का 98.5 या 99.27 परसेंटाइल आ जाएगा। मतलब it varies from 98.5 to 99.2 तक वेरी करेगा। अगर आपका इतना स्कोर आ गया, CAT 2022 की बात कर रहा हूं, ठीक है, 21 के बेसिस पर मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। हाँ, फिर ऐसे ही आगे आगे परसेंटेज का मैंने बताया आप लोगों को, 97 में हमारे पास वीआरसी में 13 क्वेश्चन सही करने पर हमारा 97 परसेंटाइल आ जाता है। वहीं अगर आपको एलआरडीए में 97 परसेंटाइल लाना है तो अगर आपके 9 क्वेश्चंस आप लोगों ने ट्राई करें, 9 में से अगर आपके एक क्वेश्चन गलत भी हो गया तो तब भी आपका 90 सेवन परसेंटाइल आ जाएगा, ठीक है। नौ क्वेश्चन पे, मतलब आठ नौ क्वेश्चन पे, अगर आठ क्वेश्चन ठीक कर रहे हो ना तो 96 96.5 परसेंटाइल आ जाएगा डीएलआर में। अगर आपके आठ क्वेश्चन भी ठीक हैं, समझ लो इस बात को, बहुत सारे बच्चे परेशान हैं, सर मेरा एक सेट सॉल्व हुआ है, बाकी दो क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं, तो सात क्वेश्चन हो गए, seven into three twenty one, twenty one marks पे डीएलआर में आपका परसेंटाइल 94 95 आ जाता है। डीएलआर अगर खराब हो गया, बट क्या बाकी दोनों सेक्शंस अच्छे हुए हैं हमारे? ओवरऑल तो हमारा परसेंटाइल इतना ही, ओवरऑल ये ओवरऑल स्कोर है, ये ओवरऑल स्कोर पे कितना परसेंटाइल बनता है? अगर आपको ओवरऑल स्कोर 120 बन रहा है तो आपका परसेंटाइल इतना बनेगा, ओवरऑल यदि आपका इतना बन रहा है तो आपका परसेंटाइल इतना बनेगा। तो आप लोग इस टेबल के बेसिस पे कॉल ले सकते हो। मेजरली मैंने 99 की बात करी है। अगर CAT 2022 में आपके वीआरसी में 14-15 क्वेश्चन ठीक हुए, एलआरडी में अगर आपका इतना रहे, क्यूए में अगर आपका इतना रहे, तो आपका 99 परसेंटाइल आने के पूरे पूरे चांसेस, ठीक है। CAT 2021 के बेसिस पर मैं बात बोल रहा हूं, ठीक है, CAT 2021 के बेसिस पर मैं बात बोल रहा हूं, ठीक है, क्योंकि इतना ही रहेगा। मैंने देख लिया पूरा एनालिसिस करके, पूरा एनालिसिस करके मैंने देख लिया, मैंने स्लॉट वन के भी आठ दस बच्चों से बात करके देख ली है, स्लॉट टू के भी आठ दस बच्चों से बात करके देख ली है, हर बच्चे से बात करी है। एक बच्चा ऐसा भी था जो सिर्फ क्वांट में छह क्वेश्चन करके आया, एक बच्चा ऐसा भी था जो क्वांट में अठारह क्वेश्चन करके आया। तो हर लेवल से बच्चे से बात कर ली है मैंने, उनके बेसिस पर मैं थोड़ा सा प्रेडिक्ट कर रहा हूं कि हाँ इतने मार्क्स पे 99 परसेंटाइल आ जाए, ठीक है। तो ये तो बातें हैं हमारी CAT 2021 के बेसिस पर। हम लोगों ने CAT 2022 का प्रेडिक्शन कर दिया कि भाई इतने मार्क्स पे इतना परसेंटाइल आ जाएगा, और ये रहेगा भी इसके आसपास ही, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, इसी के आसपास रहेगा। और ये तो बातें हैं CAT 2021 और CAT 2022 की, ठीक है। CAT 20 का पैटर्न थोड़ा अलग रहा था, उसमें 76 क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। उससे पहले भी अगर मैं आप लोगों को बताऊं ना, थोड़ा सा बस रेफरेंस के लिए मैंने डाला है आप लोगों के लिए। आपको पता है <clears throat> CAT 19 में ना, CAT 19 में, CAT अगर मैं 19 की बात करता हूं तो CAT 19 में हमारे पास पता है कितने क्वेश्चंस आते थे? CAT 19 में पता है आपको हमारे पास कितने क्वेश्चंस आते थे? ठीक है, CAT 19 में हमारे पास 100 क्वेश्चंस आते थे, 100 क्वेश्चंस आते थे हमारे पास, 100 क्वेश्चंस। इन 100 क्वेश्चंस में से वीएआरसी में पता है, इन 100 क्वेश्चंस में से वीआरसी में आते थे हमारे पास 34 क्वेश्चंस, क्वांट में आते थे हमारे पास 34 क्वेश्चंस और डीएलआर में आते थे हमारे पास 32 क्वेश्चंस। ये बात समझ में आ गई आप लोगों को? जरा मुझे बताओ, ठीक है, हाँ या ना? फिर से मैं एक बात आप लोगों को यहां पर बताना चाहूंगा, पेपर कोई भी हो, डीएलआर में अगर आपने आधे क्वेश्चन ठीक कर दिए हैं तो आपका 99 परसेंटाइल के अराउंड आ जाएगा, ठीक है। आउट ऑफ 32 क्वेश्चंस यदि आपने 16 क्वेश्चंस CAT 19 में पेपर हमारा 3 आवर्स का होता था, 16 क्वेश्चंस अगर आप ठीक कर देते तो आपका स्कोर आता 48, तो 44 मार्क्स पर CAT 19 में 99 परसेंटाइल आ गया था। तो डीएलआर का पैटर्न यही रहता है, ठीक है, इससे अगर हमारे <clears throat> और वहीं क्वांट की बात करूं तो क्वांट में हमारे पास 34 क्वेश्चंस थे, आधा कितना होता है 17, 17 से 2-3 क्वेश्चन ज्यादा कर दो, आधे से 2-3 क्वेश्चंस अगर आपने ज्यादा सही कर दिए, आधा 17 हुआ, 17 को 2 से 3 बढ़ा दो, कितना हो जाएगा 19 या 20। अगर 19-20 क्वेश्चंस आप लोगों ने ठीक कर दिए तो आपका कितना आ जाएगा 99 परसेंटाइल आ जाएगा। चेक कर लो, 20 क्वेश्चंस, 20 इंटू 3 60 मार्क्स, यही रहता है हर साल, ये ट्रेंड फॉलो हो रहा है भाई, मैंने बता रहा हूं आपको। वीआरसी में क्वांट से, क्वांट में आपने कितना किया था, 20 क्वेश्चन करे थे, उतना ही अगर आपने वीआरसी में कर दिया तो आपका वही रहेगा। चेक कर लो, यही ट्रेंड हम लोगों ने यहां पर बताया आप लोगों को, देख लो आप लोग, ठीक है। क्यूए के और वीआरसी में ज्यादा नहीं रहता, 13-14 क्वेश्चन, 14-15 क्वेश्चन। अब ये स्लॉट पे भी डिपेंड करता है, मान लो इस स्लॉट में वीआरसी इजी था, अगर क्वांट इजी होता तो क्वांट में 14-15 हो जाता, वीआरसी में 13-14 हो जाता, बट रहता ओवरऑल इतना ही है, रहता ओवरऑल इतना ही है, ठीक है। So this is a score versus percentile on the basis of previous year data. ये प्रीवियस ईयर का डाटा लिया है CAT 21 में। CAT 21 से हमारे लिए कंपेयर करना इसलिए इजी है क्योंकि CAT 2021 का पैटर्न बिल्कुल सेम था 2022 के जैसा। 2020 का पैटर्न अलग ही था, 76 क्वेश्चंस आए थे वहां पे, ठीक है, तो वो मैंने नहीं लिया है। CAT 19 का डाटा देख लो और वहीं CAT 18 का डाटा देख लेना। ये रहा हमारे पास CAT 18 का डाटा, ठीक है, तो वही रहता है, आप देख लो यहां पर भी, यहां पर भी देख लो, CAT 18 में भी हमारे पास 100 क्वेश्चंस आए थे, पता है आप लोगों को, CAT 18 में भी हमारे पास 100 क्वेश्चंस आए थे। आउट ऑफ these 100 questions हमारे पास वर्बल में कितने थे, 34, एलआरडीए में कितने, वर्बल में 34, एलआरडीए में 32, क्वांट में 34। चेक कर लो, 63 मार्क्स कब आएंगे, 21 क्वेश्चन सही करने पर। 46 मार्क्स कब आएंगे, 16 इंटू तीन, 16 क्वेश्चन सही करने पर। 75 मार्क्स, यहां पर हमारा वीआरसी इजी रहा होगा, 25 इंटू थ्री, 25 क्वेश्चन करने पर, ठीक है, ठीक है, यही ट्रेंड फॉलो कर रहा है वो। यहां पर हमारे पास CAT 18 का है, ये CAT 18 का हमारा Score Vs Percentile है, 99 परसेंटाइल के लिए है ये, फिर ये 98 परसेंटाइल के लिए है, ये 95 परसेंटाइल के लिए है, ठीक है। तो डीएलआर को लेकर इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपके 8 क्वेश्चंस भी सही हुए, सही हुए हैं तो आपका 96 97 परसेंटाइल आ जाएगा इन CAT 2022। कुछ स्लॉट्स का डीएलआर थोड़ा टफ था। अगर आपका क्वांट में 12 क्वेश्चंस अगर ऑन एन एवरेज हुए हैं, 10 से 12 क्वेश्चंस अगर आपके हुए हैं, 12 क्वेश्चंस अगर आपके हुए हैं तो 12 क्वेश्चन क्या है, आधे से ज्यादा है, तो आपका 98 परसेंटाइल आ जाएगा। बट the condition is वो 12 किस कितनी एक्यूरेसी पे ठीक है, ये भी पॉइंट मैटर करता है, ठीक है। So these are the points जो मुझे आप लोगों को इस सेशन में बताने थे Score Vs Percentile में। बस सेशन का मतलब यही था कि आपको टेंशन नहीं लेना है, कितने स्कोर पर कितना परसेंटाइल आप लोग प्रेडिक्ट कर सकते हो मैं आप लोगों को बता देता हूं। लगभग लगभग ये इसी के आसपास रहेगा जो CAT 2021 में था। प्लस माइनस थ्री कर लेना आप, हो सकता है किसी सेक्शन का वीआरसी टफ लगाओ तो आप इसमें माइनस थ्री कर लेना, माइनस थ्री करने पर इतना नाइन परसेंटाइल आ जाएगा, माइनस टू करने पर इतना आ जाएगा।
प्लस माइनस थ्री या प्लस माइनस टू रहेगा, ठीक है। आपको लगता है आपका स्लॉट, स्लॉट टू में क्वांट बड़ा टफ आया था, तो 99% के लिए क्वांट में कितना आना चाहिए, आप इसमें से माइनस टू कर लें, आपको लगता है अगर, ठीक है, तो आप अपने, अपने अकॉर्डिंग देख लो, स्लॉट वन किसका था, स्लॉट टू किसका था, स्लॉट थ्री किसका था। तो दीज आर द पॉइंट्स जो स्कोर वर्सेस परसेंटाइल में मुझे बताने थे आप लोगों को। मेरा पॉइंट ये है, जब तक हमारे पास आंसर की नहीं आ जाती, हमारा फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाता, आंसर की में भी हम लोगों को अपने मार्क्स पता लग जाएंगे, बट फिर भी उसके एक महीने बाद हमारा रिजल्ट आना बाकी रहेगा, तो रिजल्ट तक थोड़ा पेशेंट रखो, ठीक है। हमारे पास अभी SNAP है, XAT है, इन एग्जाम्स को टारगेट करो, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आगे बढ़ो, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है गाइस, ठीक है। मैं हूं, SNAP की फ्री क्लासेस आप लोगों की फर्स्ट ऑफ दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। और XAT के पीवाईक्यूज की Playlist ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे बना दी है, उस, अ, उस Playlist में मैं XAT के प्रीवियस क्वेश्चंस डेली अपलोड करता रहूंगा, ठीक है। तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अगर आप लोगों ने मुझे अनअकैडमी पर फॉलो नहीं किया है तो मुझे अनअकैडमी पर भी फॉलो कर लेना, ठीक है। मेरी प्रोफाइल का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड या आप, आप खुद CAT 23 या 24 को टारगेट कर रहे हो, आप अनअकैडमी पर मेरे डिटेल्ड कोर्सेज फॉलो कर सकते हो सब्सक्रिप्शन लेने के बाद, जिसमें मैं पूरा quantitative aptitude more than 300 hours में कवर कराता हूं और लगभग मैं 2500 क्वेश्चंस कवर कराता हूं पूरे क्वांट के अपनी क्लासेस में ही। एलआरडीए के हम लोग लगभग 500 टू 600 सेट सॉल्व करते हैं अपनी क्लासेस में ही। तो to join my detailed courses आप लोगों को अनअकैडमी प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। These are the benefits of Unacademy plus subscription. ये सारे के सारे अनअकैडमी के प्लस सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट्स हैं और ये सारे के सारे अनअकैडमी के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट्स हैं, ठीक है। वहीं these are also the some benefits, ये भी अनअकैडमी के आप प्लस सब्सक्रिप्शन लो, आइकॉनिक लो, ये भी बेनिफिट्स हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, आप चाहे प्लस लो आइकॉनिक लो, अगर आपको अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन में डिस्काउंट लेना है तो आप लोगों को ये मैजिकल कोड यूज करना पड़ेगा, उदित लाइव। इसी मैजिकल कोड से आप लोगों को अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन पर क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा गाइस, ठीक है। So this is the code Udit live which you have to use to get the maximum discount on Unacademy Plus और iconic subscription. Will see you in next session. XAT की PYQs की Playlist को फॉलो करना शुरू कर दो। SNAP की क्लासेस फर्स्ट ऑफ दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगी। मिलते हैं फिर गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।